इंट्रोडक्शन। क्या आपकी लाइफ में कभी ऐसा मोड़ आया है कि जब आपको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर लेफ्ट जाएं या राइट, जॉब करें या MBA, second best IIT choose करें या एनआईटी, घर में प्रिपरेशन करें या बाहर जाकर, किसी एम्प्लॉय को प्रमोशन दें या उसे फायर कर दें, नेक्स्ट डील के लिए साइन करें या नहीं, सुबह ब्रेकफास्ट में पोहा बनाएं या पराठा। हर दिन हम हजारों डिसीजंस लेते हैं, छोटे से लेकर बड़े तक हर टाइप के। चाहे हम कैसी भी मुश्किल का सामना कर रहे हों, एक अच्छी डिसीजन प्रोसेस डेवलप करना हमारी लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये न तो सिर्फ आपको अच्छा रिजल्ट दिलाता है, बल्कि आपको ये समझने की काबिलियत भी देता है कि कौन सा डिसीजन ज्यादा जरूरी है और कौन सा कम। जब भी हम डिसीजन लेते हैं तो अक्सर दो ही चीजें मायने रखती हैं, पहला हमारा लक और दूसरा हमारे डिसीजंस की क्वालिटी। हम सबको पता है कि हम ये तो डिसीजन नहीं कर सकते कि हम किस घर में पैदा होंगे या हमारे बॉस का मूड आज अच्छा होगा या नहीं, लेकिन हम अपने डिसीजंस की क्वालिटी पर कंट्रोल कर सकते हैं और यही आज हम सीखेंगे इस बुक से। How to decide by Annie Duke एक ऐसी बुक है जो ऐसा फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है जो आपकी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को और आपके डिसीजंस की क्वालिटी को बेहतर बनाने में हेल्प करेगी। इस बुक से आपको काफी सारे डिसीजन मेकिंग टूल्स के बारे में पता चलेगा। ये ऐसे टूल्स हैं जिन्हें आप बराबर अलग-अलग जगह यूज कर पाएंगे और साथ ही साथ दूसरे के साथ शेयर भी कर पाएंगे। इस बुक में लेखक ने बताया है कि जो लोग अपने गट्स पर ट्रस्ट करके और प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट बनाकर डिसीजंस लेते हैं, वो सबसे अच्छे डिसीजन मेकर्स नहीं होते। भले ही आपको कितना भी पास्ट एक्सपीरियंस मिल चुका हो, आपका गट्स डिसीजन लेने के लिए राइट टूल नहीं है। ऐसा नहीं है कि हम अपने गट्स के भरोसे सही डिसीजन नहीं ले सकते, लेकिन ऐसा जरूर है कि हमारा गट्स दिन में केवल दो बार ही काम करे या एक बार भी नहीं। और अगर डिसीजन गलत हो गया तो आप कभी भी अपने गट्स को सिखा नहीं सकते कि अगली बार वो बेहतर डिसीजन कैसे ले। ये बुक आपको सिखाएगी कि कैसे अपने गट्स या किसी क्रिस्टल बॉल की हेल्प लिए बिना ही आप अच्छे डिसीजंस ले सकें। इस बुक से आप सीखेंगे कि कैसे अपने सारे ऑप्शंस को कंपेयर करें। इस बुक से आपको ये भी पता चलेगा कि क्यों आपके पुराने डिसीजंस के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए। काफी लोगों को ये रिकॉग्नाइज करने में प्रॉब्लम हो जाती है कि आखिर वो कौन सी अपॉर्चुनिटी है जिसका वो सैक्रिफाइस करें। ये बुक समरी आपके ऐसे डाउट्स भी क्लियर कर देगी। इस बुक से आप अलग-अलग मेंटल मॉडल्स के बारे में सीखेंगे जो आपको अपने थॉट्स को अरेंज करने में हेल्प करेगी। आने वाले एपिसोड्स में हम और बारीकी से सीखेंगे कि हम अच्छे डिसीजंस कैसे लें। बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। नमस्कार, आप सुन रहे हैं कुकू एफएम। एनी ड्यूक द्वारा लिखी गई किताब how to decide की बुक समरी और मैं हूं आरजे असर। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे।
डिसीजन और रिजल्ट्स की क्वालिटी। इस एपिसोड की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे दो सवाल पूछना चाहूँगा। पहला, क्या आपको याद है जब आपने अपनी लाइफ का बेस्ट डिसीजन लिया था, क्या था वो? और दूसरा, क्या आपको याद है जब आपने अपनी लाइफ का वर्स्ट डिसीजन लिया था? अब आप गौर करिए कि आपने अपने डिसीजन को बेस्ट और वर्स्ट का नाम सिर्फ उनसे मिले हुए रिजल्ट्स के बेसिस पर दिया है। इस एपिसोड में हम ये सीखेंगे कि डिसीजंस की क्वालिटी कैसे डिसीजन से मिले रिजल्ट्स पर डिपेंड नहीं होती। अक्सर हम अपने सारे डिसीजंस का नाप तौल उससे मिले रिजल्ट्स के बेसिस पर करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपने अपनी पुरानी जॉब छोड़कर नई जॉब ज्वाइन कर ली। रिजल्ट्स के तौर पर आपके साथ दो चीजें हो सकती हैं। या तो आपको अपनी नई जॉब काफी पसंद आएगी, आपके नए दोस्त बन जाएंगे और आपका बॉस काफी अच्छा होगा, और या फिर आपको अपनी नई जॉब बहुत बकवास लगेगी, आपको अपने कलीग्स अच्छे नहीं लगेंगे और आपका बॉस तो बिल्कुल नहीं पसंद आएगा। अब भले ही हमारे पास हमारे डिसीजन से ज्यादा डिटेल्स नहीं हो, लेकिन मात्र रिजल्ट्स जानने से हमें लगता है और ये फीलिंग कि रिजल्ट्स हमारे डिसीजन की क्वालिटी बताता है और इतनी पावरफुल होती है कि भले ही हमारे डिसीजंस दोनों केस में सेम हो, हमारा नजरिया रिजल्ट के बेसिस पर चेंज हो जाता है। जैसे यहां पर डिसीजन सेम था, दोनों केस में आपने अपनी पुरानी जॉब छोड़ी और नई जॉब ज्वाइन कर ली। ऐसा हम अक्सर करते हैं। आपने स्टॉक्स खरीदे, अगर आपको प्रॉफिट हुआ तो आपका डिसीजन अच्छा और अगर नहीं हुआ तो बुरा। आप अपने क्लाइंट के पीछे छह महीने लगे रहे, अगर छह महीनों बाद आपका क्लाइंट आपके साथ बड़ी डील करने के लिए तैयार तो आपका डिसीजन अच्छा वरना बुरा। आपने एक नया घर खरीदा, पांच साल बाद जब आपने उसे बेचा, अगर आपको 50% का प्रॉफिट हुआ तो आपका डिसीजन अच्छा वरना बेकार। चाहे कोई भी फील्ड हो, हमारे डिसीजन की क्वालिटी को चेक करने का तरीका यही रहता है। इस बुक में लेखक ने इस चीज को रिजल्टिंग का नाम दिया है। रिजल्टिंग के हिसाब से आप अपने डिसीजन की क्वालिटी उससे मिले रिजल्ट से तय करते हैं, क्योंकि ये हम क्लियर नहीं देख पाते कि हमारे डिसीजंस अच्छे हैं या बुरे, और क्योंकि हम अपने रिजल्ट्स क्लियरली देख सकते हैं इसलिए हम इस शॉर्टकट रिजल्टिंग का यूज करते हैं। या ये कह लीजिए कि डिसीजन क्वालिटी के कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को सिंपल करने के लिए हम रिजल्टिंग का यूज करते हैं। लेकिन सिंपल हमेशा अच्छा नहीं होता। रिजल्टिंग हमें काफी कुछ सीखने से रोकती है। एक अच्छा डिसीजन मेकर बनने के लिए अपने एक्सपीरियंस से सीखना बहुत जरूरी है, लेकिन अगर आप रिजल्टिंग पर डिपेंड रहेंगे तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपका डिसीजन सही था या गलत इस बारे पर आप सोचेंगे ही नहीं। आप सिर्फ अपने रिजल्ट पर ध्यान देंगे, जिसके कारण कभी-कभी आप गलत चीजें सीख जाएंगे और उन्हें सही मान बैठेंगे।
चलिए आपके डिसीजन मेकिंग स्किल्स को और डिटेल्स के साथ चेक करें। मान लीजिए कि आपने एक कंपनी से इलेक्ट्रिक कार खरीदी। ये कार और इस कंपनी का टेक्नोलॉजी जीनियस मालिक आपको इतना पसंद आया कि आपने इस कंपनी के स्टॉक्स भी खरीद लिए। अब आपको दो तरह के रिजल्ट्स मिल सकते हैं। या तो ये एक गुड इन्वेस्टमेंट साबित हो सकती है, या तो कुछ दिन बाद ये कंपनी कर्ज में डूब सकती है। पर क्योंकि अब आपके पास डिटेल्स हैं, तो अब आप ये भी सवाल करेंगे कि उस वक्त जब आपने शेयर खरीदे तब कंपनी प्रॉफिट कमा रही थी, क्या उस पर ऑलरेडी कोई बर्डन था? क्या कंपनी बढ़ती डिमांड के साथ अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बढ़ाने के काबिल थी? या तो आप शायद इतने खुश कस्टमर थे कि जब आपको कार ऑफर में मिली तो आपने कार की कंपनी के चल रहे लॉसेस के बारे में जानने की कोशिश भी नहीं की। इस केस में आप समझ सकते हैं कि कैसे हमारे रिजल्ट्स हमारे डिसीजन की क्वालिटी को धुंधला कर देते हैं। हम रिजल्ट्स की क्वालिटी पर इतना खोए रहते हैं कि डिसीजन क्वालिटी पर छाए रिजल्ट्स के काले बादल को देख ही नहीं पाते। रिजल्टिंग सिर्फ आपके एक्सपीरियंस के रोल की नहीं, बल्कि लक के रोल की भी वैल्यू कम कर देती है। हमें लगता है कि डिसीजन क्वालिटी और रिजल्ट क्वालिटी में सिर्फ एक ही रिलेशन होता है, पर अब हम सीखेंगे कि लक के कारण कैसे एक नहीं बल्कि चार रिलेशंस होते हैं। पहला, अर्न्ड रिवॉर्ड्स। ये आपको तब मिलता है जब आपके डिसीजन की क्वालिटी अच्छी होती है और साथ ही साथ रिजल्ट भी अच्छा। दूसरा, डम्ब लक। ये तब मिलता है जब आपके डिसीजन क्वालिटी खराब होती है पर आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलते हैं। तीसरा, बैड लक। ये तब होता है जब आपके डिसीजंस की क्वालिटी अच्छी होती है पर आपको रिजल्ट्स खराब मिलता है। चौथा, जस्ट डिजर्ट्स। जब आपका डिसीजन और रिजल्ट्स दोनों ही खराब हों। जब हमें रिजल्ट पता चल जाता है तो हम चीजों को ऐसे समझते हैं कि जैसे सिर्फ अर्न्ड रिवॉर्ड और जस्ट डिजर्ट ही होते हैं। बैड लक और डम्ब लक को हम अनदेखा कर देते हैं। लेकिन अगर हम अपने एक्सपीरियंस से समझें तो आपको पता चलेगा कि आप काफी गलत सबक सीख रहे हैं। जैसे कि अगर आपके डिसीजन से सिर्फ 10% गलत रिजल्ट मिलने के चांसेस हैं तो तब आपको ऐसा रिजल्ट मिलेगा, आप सिर्फ उसी 10% पर ध्यान देंगे और बाकी 90% सही को अनदेखा कर देंगे। सुनने में यह सत्य नहीं लगता, लेकिन अगर आप अपने पुराने डिसीजंस के बारे में सोचेंगे तो ऐसा ही होता है। यह सिर्फ रिजल्टिंग के कारण होता है। रिजल्टिंग के कारण आपको जब भी गलत रिजल्ट मिलता है, आप अपने लक के ऊपर ब्लेम करना ज्यादा पसंद करते हैं, पर जब भी आपको कोई अच्छा रिजल्ट मिलता है तो आप अपने लक के ऊपर नहीं डालते, बल्कि खुद उसका क्रेडिट लेते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या गलत है। गलत कुछ नहीं।
लेकिन ऐसा करने से आप अपनी डिसीजन मेकिंग स्किल्स का नुकसान कर रहे होते हैं। एक अच्छा डिसीजन मेकर बनने के लिए जरूरी है कि आप डिसीजन क्वालिटी और रिजल्ट क्वालिटी के चारों रिलेशंस को समझें। डिसीजन और रिजल्ट्स की क्वालिटी को अलग करने की आदत डालने से आपको ये बेनिफिट होगा कि आगे चलकर आपको पता रहेगा कि कौन से डिसीजंस को रिपीट करें और कौन से को नहीं। रिजल्टिंग से सिर्फ इतना ही नुकसान नहीं होता। रिजल्टिंग के कारण आप अपने डिसीजंस का एनालिसिस अच्छे से नहीं कर पाते, या ये कह लीजिए कि रिजल्टिंग के कारण आप अपनी लाइफ के काफी सारे लेसन स्किप कर देते हैं। रिजल्टिंग के कारण आप लेस कंपैशनेट भी हो जाते हैं। अगर किसी और के डिसीजन से आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते तो आप उसे जज करने लगते हैं और सेम आप अपने साथ भी करते हैं। आप खुद की डिसीजन मेकिंग स्किल्स को जज करने लगते हैं, जिसके कारण आप अपने आगे के डिसीजंस कॉन्फिडेंटली नहीं ले पाते। नेक्स्ट एपिसोड में हम जानेंगे कि कैसे एक अच्छी डिसीजन प्रोसेस डेवलप करें। तो बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। डिसीजन प्रोसेस डेवलपमेंट। इमेजिन करिए कि आप पुणे शहर में बड़े हुए हैं और आपने अपने कॉलेज की पढ़ाई चेन्नई से की है। कॉलेज से निकलते ही आपको दो जॉब ऑफर्स मिल गए, एक चेन्नई में और दूसरा कश्मीर में। कश्मीर वाली जॉब चेन्नई के कंपैरिजन में आपको अपने करियर में ज्यादा आगे ले जाएगी, लेकिन आप कश्मीर में पड़ती भारी ठंड को लेकर टेंशन में हैं। आप फरवरी में कश्मीर जाते हैं और आपको लगता है कि इतनी ठंड तो आप सह लेंगे। आप कश्मीर की जॉब ज्वाइन कर लेते हैं, पर अब आपसे मौसम नहीं झेला जा रहा। ठंड के पहले ही कुछ महीनों में आपको समझ आ जाता है कि अगर अब एक और दिन सूरज नहीं निकला तो आपका पता नहीं क्या ही होगा। भले ही जॉब आपकी एक्सपेक्टेशन से मैच करती है, तब भी आप जॉब को छोड़कर वापस अपने घर चले आते हैं। जब आप वापस आते हैं तब आपको दूसरों के साथ खुद से कैसी कैसी बातें सुनने को मिलती हैं। क्या वो बातें कुछ ऐसी होती हैं? मुझे पता था कि तुम्हें वहां अच्छा नहीं लगेगा। मुझे पता था कि तुम एक साल के अंदर ही वापस घर चले आओगे। मुझे पता होना चाहिए था कि मैं ठंड बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे पता था कि मुझे चेन्नई वाली ही जॉब को करना चाहिए था। अब आप इमेजिन करिए कि अगर आपको कश्मीर की जॉब बेहद पसंद आ गई है और साथ में आप कश्मीर की ठंड भी झेल ले रहे हैं और आपको स्नोफॉल से प्यार हो गया है, तब आपको कैसी बातें सुनने को मिलेंगी? कुछ ऐसी, मैंने बोला था तुम्हें, मुझे पता था कि मुझे कश्मीर बहुत ही अच्छा लगेगा। ध्यान दीजिए कि भले ही आपके डिसीजंस कश्मीर जाने के दोनों बार सेम थे, पर आपके रिजल्ट्स डिफरेंट थे और भले ही आपको आपके रिजल्ट्स पसंद आए या नहीं, दोनों बार आपने और साथ साथ दूसरों ने भी यही सोचा कि आपको ये पहले से पता था। आपको पता था कि चेन्नई ही जाना चाहिए था या आपको पता था कि कश्मीर की ठंड आप सह लेंगे।
इस एपिसोड में हम सीखेंगे कि कैसे रिजल्ट्स मिलने पर हम अपने डिसीजन प्रोसेस को भूल जाते हैं और अपने डिसीजंस को गलत तरीके से एनालाइज कर लेते हैं। जब भी आप कोई डिसीजन लेते हैं तो आपको कुछ चीजें पता होती हैं और कुछ नहीं। एक चीज जो आपको बिल्कुल नहीं पता होती है वो है रिजल्ट। लेकिन एक बार जब आपको रिजल्ट पता चल जाता है तो आपको ऐसा हमेशा लगता है कि ये चीज आपको हमेशा से पता थी या आपको ऑलरेडी पता होनी चाहिए थी। डिसीजन लेते टाइम आपको जो इन्फॉर्मेशन पता थी उसके ऊपर फाइनल रिजल्ट्स के कारण काला बादल छा जाता है। इसे कहते हैं हिंडसाइट बायस। आपको विश्वास नहीं होगा पर फाइनल रिजल्ट्स मिलने के बाद आपकी मेमोरी में चेंज आ जाता है। ऐसा दो तरीकों से होता है। पहला, आपका दिमाग आपकी पुरानी मेमोरी जो डिसीजन के वक्त थी उसे नई मेमोरी जो रिजल्ट मिलने के बाद की है उससे बदल देता है। दो, आपका दिमाग सोचता है कि यह प्रिडिक्ट करना काफी आसान था और ये तो आपको पता होना चाहिए था। तो अब बात आती है कि हम इस हिंडसाइट बायस को रिकॉग्नाइज कैसे करें। हमारा दिमाग ही तो है जो सब हमें बताता है, और अगर यही सब भूला जा रहा है और मेमोरी बदल दे रहा है तो हम क्या कर सकते हैं? क्या हिंडसाइट बायस होने से पहले कोई इंडिकेशन मिलता है? मैं आपको बताना चाहूंगा कि पहले तो नहीं, पर जब भी आप फाइनल रिजल्ट्स के बाद अपने आप को ये बोलते पाएं कि मुझे पता होना चाहिए था या मुझे पता था, तो आप समझ जाइए कि आपकी मेमोरी के साथ ऑलरेडी गड़बड़ हो चुकी है। ये गड़बड़ को लेखक ने मेमोरी क्रीप का नाम दिया है। मेमोरी क्रीप के कारण आप अपने पास्ट को सही से नहीं याद रखते, जिसके कारण आप अपने एक्सरसाइजेस से फालतू के लेसन सीख लेते हैं। इससे ये होता है कि पहला, क्योंकि आपको याद नहीं रहता कि आपको क्या पता था डिसीजन लेते टाइम, इसलिए आपको अपने डिसीजंस जज करने में दिक्कत आती है। दूसरा, हिंडसाइट बायस के कारण आपको लगता है कि रिजल्ट काफी प्रेडिक्टेबल था और आप काफी लो क्वालिटी के डिसीजंस लेने लगते हैं। लेखक ने हिंडसाइट बायस से बचने के लिए एक और मेथड के बारे में बताया है, नॉलेज ट्रैकर। नॉलेज ट्रैकर आपको अपने डिसीजंस का ट्रैक रखने में हेल्प करेगा। नॉलेज ट्रैकर बनाने के लिए एक पेपर में चार कॉलम्स बनाइए। पहले कॉलम पर लिखिए वो चीजें जो आपको डिसीजन लेने के टाइम पता थीं। दूसरे कॉलम में अपना डिसीजन, तीसरे कॉलम में आपके रिजल्ट्स और चौथे कॉलम में वो चीजें जो आपको रिजल्ट्स मिलने के बाद पता चली। इस नॉलेज ट्रैकर को यूज करने से आप नई इंफॉर्मेशन को पुरानी इंफॉर्मेशन से डिस्टिंग्विश कर पाएंगे। इस चीज की जानकारी मिलने से आप मेमोरी क्रीपिंग से बच सकेंगे। अक्सर ऐसा होता होगा कि आपके साथ गट फीलिंग बनी रहेगी कि आपको ऐसा हमेशा से ही पता था, लेकिन अगर आप बार-बार नॉलेज ट्रैकर और बाकी इंडिकेशंस का यूज करेंगे तो आपके डिसीजन मेकिंग स्किल्स के लिए बेहतर रहेगा।
अपने एक्सपीरियंसेस को अच्छे से प्रोसेस करने से आपके फ्यूचर डिसीजंस में काफ़ी इंप्रूवमेंट्स आएंगी। लेखक ने हिंडसाइट बायस की एक वैक्सीन भी बताई है, जर्नलिंग। अगर आप अपने सारे डिसीजंस का नॉलेज ट्रैकर बना के एक जर्नल में कलेक्ट करेंगे तो आपको अपने फ्यूचर में काफ़ी हेल्प मिलेगी। सोचने की बात है कि क्या सिर्फ रिजल्टिंग से ही हम लेस कंपैशनेट होते हैं? जी नहीं, हिंडसाइट बायस का भी कुछ सेम असर रहता है, जिससे हम हमेशा दूसरों को ब्लेम करते हैं और उनकी डिसीजन मेकिंग स्किल्स पर सवाल उठाते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में हम सीखेंगे कि कैसे पुराने लिए हुए डिसीजंस से हम सबक सीखें। तो बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। पुराने डिसीजन से मिले लेसन्स। इमेजिन करिए कि आपको बार्बर से बाल कटवाना पसंद नहीं है, इसलिए आपने अपने बाल खुद ही घर में काट लिए। इससे आपको खुद का एक ऐप किंगडम कॉम्ब नाम का बनाने का आइडिया आया। इस ऐप के जरिए हेयर स्टाइलिस्ट जो घर जाकर बाल काट सकते हैं और कस्टमर्स जिन्हें बाहर जाकर बाल कटवाना नहीं पसंद है, ये दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं। आप अपने इस आइडिया को लेकर इतने कॉन्फिडेंट और एक्साइटेड हैं कि आपने अपनी जॉब छोड़ दी और आपने अपनी सारी सेविंग्स भी इसी वेंचर में लगा दी। पर आपने इस नए स्टार्टअप खुलने के कुछ दिन बाद ही आपको समझ आता है कि आपका वेंचर फेल हो रहा है, क्योंकि आप एक अच्छा यूजर बेस नहीं बना पा रहे हैं। पैसे भी ना बचने के कारण आप अपना वेंचर बंद कर देते हैं। लेकिन नुकसान सिर्फ इतना ही नहीं होता। इसके कारण होता यह है कि आगे चलकर फ्यूचर में आप अपने डिसीजंस पर ट्रस्ट नहीं कर पाते। इस एपिसोड में हम सीखेंगे कि हम अपने पुराने डिसीजंस जिनसे हमें बुरे रिजल्ट्स मिले थे, उनसे सबक कैसे सीखें। कोई भी चीज सीखने के लिए एक्सपीरियंस बहुत जरूरी है। किंगडम कॉम्ब ऐप वाले केस में जैसा कि आपने देखा कि हमें मिले हुए रिजल्ट्स के कारण हम अपने एक्सपीरियंस से सही लेसन नहीं ले पाए। इसके कारण पैराडॉक्स क्रिएट होता है। लेखक का कहना है कि बहुत सारा एक्सपीरियंस एक अच्छा टीचर है, लेकिन सिर्फ एक एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं। जब हम अपने बहुत सारे एक्सपीरियंस का एनालाइज करते हैं तो हम बहुत कुछ सीखते हैं, पर जब सिर्फ एक ही एक्सपीरियंस का एनालाइज करते हैं तो हमें रिजल्टिंग और हिंडसाइट बायस जैसी चीजें फेस करनी पड़ती हैं। लेखक का कहना है कि यही हमारी प्रॉब्लम है कि हम रुक कर प्रॉपर डेटा कलेक्ट करके कंक्लूजन में नहीं आते। सिंगल रिजल्ट से हम ये नहीं पता कर सकते कि हमारा डिसीजन सही था या गलत, लेकिन तब भी हम ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि टॉस के लिए एक बार ही सिक्का उछालना काफी है। अगर हम अपने रिजल्ट से कोई लेसन सीखना चाहते हैं, जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं, हमारे सामने एक पॉसिबिलिटीज का बड़ा सा पेड़ होता है। पेड़ की हर ब्रांच पॉसिबिलिटीज को रिप्रेजेंट करती है। जिस रिजल्ट के होने के चांसेस ज्यादा हैं उसे मोटी ब्रांच समझ लीजिए और जिसके कम चांसेस हैं उसे पतली ब्रांच।
जो ब्रांचेज आगे छोटी छोटी ब्रांचेज में बढ़ जाती हैं, वो हर रिजल्ट के फ्यूचर को रिप्रेजेंट करती हैं। जब हम कोई डिसीजन लेते हैं, हमारे सामने पॉसिबिलिटीज का एक पेड़ होता है और इसी को हम मल्टीवर्स ऑफ डिसीजंस बोलते हैं। पर क्या आपने सोचा है कि बाकी ब्रांचेस का क्या होता है? जब हमें अपने डिसीजंस के बाद एक रिजल्ट मिल जाता है, हम बाकी ब्रांचेस को काट देते हैं और उनके बारे में सोचते भी नहीं हैं। डिसीजंस का मल्टीवर्स हमारे व्यू से हट जाता है और हमको अपने रिजल्ट की ब्रांच सबसे बेनिफिशियल और बेस्ट लगती है। पर क्या हमारे फाइनल रिजल्ट के अलावा कोई और रिजल्ट अच्छा नहीं होता? लेखक चाहते हैं कि आप ये सारी कटी ब्रांचेस को उठाएं और वापस अपने पेड़ पर ग्लू की मदद से चिपका दें और इस पेड़ को वापस से रीअसेंबल करें, क्योंकि अभी तक आपने सिर्फ एक ही ब्रांच को चूज किया था, इसलिए वो आपको सबसे मोटी मतलब सबसे ज्यादा बेनिफिशियल लग रही थी। पर अब जब उसके साइड में बाकी सारी ब्रांचेस भी लगा देंगे, तब आपको इसका असली साइज दिखेगा। अब आपको दिखेगा कि कुछ ब्रांचेस आपकी चुनी हुई ब्रांच से पतली भी हैं और कुछ मोटी भी। पर इससे आपकी डिसीजन मेकिंग स्किल्स में आपको क्या मदद मिलेगी? चलिए हम वापस से चेन्नई और कश्मीर में जॉब वाला एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आपको याद न हो तो मैं बता दूं कि आप हमेशा से पुणे में बड़े हुए हैं। चेन्नई से आपने कॉलेज की पढ़ाई की थी और फिर आपको दो जगह जॉब ऑफर मिले, कश्मीर और चेन्नई। आपने कश्मीर चुना, आपको जॉब बेहद पसंद आई, लेकिन ठंड के मौसम के कारण आपको कश्मीर में रहना अच्छा नहीं लग रहा था। अगर हम इस एग्जाम्पल का पेड़ बनाएं तो हमारे पास ये पॉसिबल रिजल्ट्स होंगे। पहला, आपको जॉब पसंद आई और कश्मीर भी, और आपको ठंड का मौसम भी काफी पसंद आया। दूसरा, आपको मौसम नहीं पसंद आया लेकिन जॉब अच्छी होने के कारण आप टिके रहे। तीसरा, आपको जॉब पसंद आई पर ठंड नहीं पसंद आने के कारण आपने जॉब छोड़ दी। चौथा, आपको कश्मीर पसंद आया पर जॉब नहीं, इसलिए आपने जॉब छोड़कर कश्मीर में कुछ और काम चालू कर दिया। पांचवा, आपको कुछ भी नहीं पसंद आया, न कश्मीर, न ठंड और ना ही जॉब। आप सब छोड़कर पुणे वापस आ गए। ये पांच ब्रांचेस में से आपको समझ आ रहा होगा कि आपको मिले हुए रिजल्ट्स से भी बेहतर कुछ रिजल्ट्स हैं और इसी कारण आपको अपना लिया हुआ डिसीजन सही लग रहा है और साथ ही साथ आपको मिले हुए रिजल्ट्स से बेहतर रिजल्ट्स भी हो सकते थे। क्योंकि अब आपने अपने सारे पॉसिबल रिजल्ट्स पर गौर किया है तो नेक्स्ट टाइम जब आप डिसीजन लेंगे तो आप और भी अच्छे तरीके से ले पाएंगे। लेखक ने इस ट्री को डिसीजन ट्री का नाम दिया है और जो अभी हमने किया वो बस एक बेस है। डिसीजन ट्री एक ऐसा यूजफुल टूल है जिससे हम अपने पास्ट डिसीजंस का एनालिसिस अच्छे से करके अपने नए डिसीजंस को बेहतर बना सकते हैं। डिसीजन ट्री बनाने से आपको ये फायदा होगा कि आप अपनी गट फीलिंग्स के भरोसे नहीं रहेंगे और मेमोरी क्रीप से भी आप बचे रहेंगे। अब आपको पता होगा कि कितने सारे पॉसिबल रिजल्ट्स हो।
सकते हैं। लेखक ने इस थिंकिंग स्ट्रैटेजी को काउंटर फैक्चुअल थिंकिंग का नाम दिया है। अपने रिजल्ट्स को बाकी होने वाले पॉसिबल रिजल्ट्स के कॉन्टेक्स्ट में रखकर आप आसानी से समझ सकते हैं कि चीजें क्यों हुई और क्यों नहीं। काउंटर फैक्चुअल वो रिजल्ट्स हैं जो हो सकते थे। इन रिजल्ट्स की मदद से आप समझ सकते हैं कि आपके फाइनल रिजल्ट में कितना लक इन्वॉल्व था और अपने लेसन्स में क्वालिटी इंप्रूवमेंट भी ला सकेंगे। जब आप डिसीजन ट्री बनाएंगे और काउंटर फैक्चुअल्स को एक्सप्लोर करेंगे तो आपको एहसास होगा कि जब आपका फाइनल रिजल्ट बुरा था तब आपको बेहतर लगा। जब आप और भी नेगेटिव रिजल्ट्स के साथ अपने फाइनल रिजल्ट्स को कंपेयर करेंगे तब आपको रियलाइज होगा कि आप कितने अच्छे स्टेज में हैं। नेक्स्ट एपिसोड में हम सीखेंगे डिसीजन प्रोसेस के तीन पीज के बारे में। बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। Two Ps of decision process. हमारे पास्ट डिसीजंस चाहे जैसे भी थे, हम उन्हें बदल नहीं सकते, पर हम अपने पास्ट डिसीजंस से सीखे हुए लेसन्स का यूज करके अपने फ्यूचर डिसीजंस को बेहतर कर सकते हैं। एक डिसीजन मेकर के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि उसे आगे का फ्यूचर बहुत ही धुंधला दिखता है, उसे नहीं पता होता कि आगे क्या होगा। इस एपिसोड में हम जानेंगे टू पीज के बारे में जो हमें हमारे आगे के डिसीजंस लेने में हेल्प करेंगे। ये थ्री पीज जानने से पहले चलिए डिसीजन लेने के छह स्टेप प्रोसेस को समझते हैं। ये छह स्टेप प्रोसेस आपको सिर्फ अपने फ्यूचर के डिसीजंस लेने में बल्कि अपने पास्ट डिसीजंस को एनालाइज करने में हेल्प करेगी। जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने रिजल्ट्स के काले बादल के कारण अपने डिसीजन का एनालाइज अच्छे से नहीं कर पाते। ये जरूरी है कि हम अपने डिसीजंस का रिकॉर्ड बनाकर रखें और इन छह स्टेप डिसीजन प्रोसेस को फॉलो करें। स्टेप वन, अपने हर डिसीजन से मिलने वाले सारे पॉसिबल रिजल्ट्स को आइडेंटिफाई करें। स्टेप टू, हर एक रिजल्ट की प्रेफरेंस आइडेंटिफाई करिए, उसके पे ऑफ की साइज को ध्यान में रखते हुए। पे ऑफ साइज के बारे में हम आगे चलकर बात करेंगे। स्टेप थ्री, हर एक रिजल्ट की आगे की पॉसिबिलिटीज का एस्टिमेट लगाइए। स्टेप फोर, सारे रिजल्ट्स की एक दूसरे से तुलना करिए। स्टेप फाइव, एक से चार तक के स्टेप्स को हर एक ऑप्शन के लिए वापस से फॉलो करिए। स्टेप छह, सारे ऑप्शंस को एक दूसरे से कंपेयर करिए। चलिए जानते हैं कि हमारे रिजल्ट्स की प्रेफरेंस जानना क्यों मैटर करता है। प्रेफरेंस हमारे थ्री पीज का पहला पी है। अगर हम किसी भी रिजल्ट से डरेंगे या किसी एक रिजल्ट को ज्यादा डिजायर करेंगे तो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू उसी में उलझ जाएगा। ज्यादा बेहतर डिसीजन के लिए जरूरी है कि हम सारे रिजल्ट्स के सेट को आइडेंटिफाई कर लें।
अगर आप अपने डिसीजन में पूरी तरीके से जानकारी पाना चाहते हैं तो सबसे पहले कौन सा रिजल्ट आप सबसे ज्यादा डिजायर करते हैं उसे अपने डिसीजन ट्री में लगाइए। डिसीजन ट्री की ब्रांच में मोस्ट प्रिफर्ड से लास्ट प्रिफर्ड तक सारे पॉसिबल रिजल्ट्स लिखिए। जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो आपको समझ आएगा कि जरूरी नहीं है कि आपकी प्रेफरेंस हमेशा दूसरों की प्रेफरेंस से मैच करे। हर रिजल्ट इंडिविजुअल के गोल्स और वैल्यूज पर डिपेंडेंट होती है। जो आपके लिए एक सेक्रीफाइस होगा वो किसी और के लिए अपॉर्चुनिटी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप एडवाइस नहीं ले सकते। एडवाइस एक बहुत ही यूजफुल डिसीजन टूल है, लेकिन एडवाइस लेते टाइम ये ध्यान रखें कि सामने वाले को आपके गोल्स और वैल्यूज के बारे में क्लियर आइडिया हो, क्योंकि ऐसा न करने पर सामने वाला एज्यूम कर लेता है कि आपके गोल्स और वैल्यूज उनकी तरह हैं और वो आपको गलत एडवाइस या अपने हिसाब से एडवाइस दे बैठता है। थ्री पीज में दूसरा पी है पे ऑफ, क्योंकि अब डिसीजन ट्री में आप अपने सारे रिजल्ट्स प्रेफरेंस के साथ देख सकते हैं। ये समझने में आसानी होती है कि कौन सा रिजल्ट आपको ज्यादा पसंद है और कौन सा नहीं। पर यह तो प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट की तरह हो जाएगा। क्या डिसीजन ट्री एक प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट है? जी नहीं। किसी भी डिसीजन ट्री में कितने अच्छे और कितने खराब रिजल्ट्स हैं उससे हम अपने डिसीजन पर नहीं आएंगे। हम एक और स्टेप आगे चलेंगे। अब हम हर एक रिजल्ट का मैग्नीट्यूड पहचानेंगे, या ये कह लीजिए कि हर एक प्रेफरेंस का साइज निकालेंगे। कौन सा प्रेफरेंस कितने एक्सटेंट तक हमें अच्छा और खराब लग रहा है। हर एक प्रेफरेंस में आपको गेन के साथ साथ लॉस भी मिलेगा। इन गेन्स और लॉसेस को हम पे ऑफ्स कहते हैं। हमारी सारी प्रेफरेंस पे ऑफ में डिपेंडेंट होती हैं, क्योंकि हर दूसरा इंसान गेन्स ही चाहता है। अगर आपको पे ऑफ अपनी गोल की तरफ बढ़ाता है तो वो पॉजिटिव पे ऑफ है, लेकिन अगर आपको पे ऑफ आपके गोल से दूर करता है तो वो नेगेटिव पे ऑफ है। ये समझना काफी आसान है कि जितना ज्यादा गेन होगा उस रिजल्ट के लिए प्रेफरेंस उठाना ज्यादा होगी और जिसमें लॉस ज्यादा होगा वो हम कम प्रेफर करेंगे। कभी आप पैसे गेन करेंगे और कभी आप वैल्यूज। सारे पॉसिबल रिजल्ट्स में पे ऑफ्स के जरिए आप गेन करेंगे। इसे हम upside potential of a decision कहेंगे। जब पे ऑफ्स में आपको लॉसेज होंगे उसे downside potential of a decision कहेंगे। होता यह है कि अधिकतर डिसीजंस में मिक्स्ड पोटेंशियल्स होते हैं, अपसाइड भी और डाउनसाइड भी। जब आप कोई भी डिसीजन लेते हैं, चाहे सही या गलत, आप ये देखते हैं कि अपसाइड पोटेंशियल में आप अपने आप को कितना डाउनसाइड पोटेंशियल के लिए एक्सपोज करते हैं। इसलिए पे ऑफ का साइज काफी मैटर करता है। और यही सारे कारण हैं कि प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट ज्यादा देर तक काम नहीं आती। पे ऑफ के जरिए आपके पास अपने हर रिजल्ट की कमी और खूबी मौजूद होती है।
दूसरे शब्दों में कहा जाए तो प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट 2D है और पे ऑफ 3D। बिना किसी भी प्रो और कॉन के साइज या मैग्नीट्यूड को जाने दोनों के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स को कंपेयर करना इम्पॉसिबल है। नेक्स्ट एपिसोड में हम जानेंगे कि तीसरा पी क्या है। बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। थर्ड पी। पिछले एपिसोड में हमने जाना दो पीज के बारे में, प्रेफरेंसेस और पे ऑफ्स। इस एपिसोड में हम जानेंगे थर्ड पी के बारे में, प्रोबेबिलिटी। आप सोच रहे होंगे कि डिसीजन मेकिंग स्किल्स में भला प्रोबेबिलिटी का क्या काम। ठीक प्रेफरेंस और पे ऑफ की तरह प्रोबेबिलिटी भी मैटर करती है। हर बार जब आप कार में बैठते हैं, आप अपने आप को रिस्की डाउनसाइड से एक्सपोज करते हैं। कार कभी भी एक्सीडेंट से भिड़ सकती है, पर क्योंकि कार की भिड़ने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है और एक तरह से देखा जाए तो कार के अपसाइड पोटेंशियल्स जैसे टाइम बचना और प्रोडक्टिविटी बढ़ना काफ़ी ज़्यादा है, हम कार का यूज़ करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम एक पाँच सौ रुपये की लॉटरी टिकट का देखते हैं। भले ही आप करोड़ों की लॉटरी जीत सकते हो एक टिकट खरीद के, पर उसकी प्रोबेबिलिटी कम होने के कारण है आप अपने पाँच सौ रुपये इस टिकट में नहीं लगाएंगे। कोई भी डिसीजन अच्छा है या नहीं, इसके लिए सिर्फ गेन और लॉस जानना सफिशिएंट नहीं है। एक अच्छा डिसीजन मेकर बनने के लिए जरूरी है कि आप हर एक चीज की प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए विलिंग हों। पॉसिबिलिटी की इंपॉर्टेंस जानने के लिए हम गेसेस के बारे में जानेंगे। अक्सर हम किसी भी चीज के होने या न होने की पॉसिबिलिटी एस्टिमेट करने में काफी अनकंफर्टेबल होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमको फ्यूचर पॉसिबिलिटीज की एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी नहीं पता होती और हम सब जानते हैं कि सारे डिसीजंस टॉस की तरह नहीं होते जहां हर चीज की प्रोबेबिलिटी 50-50 होती है। क्योंकि हर डिसीजन की हमें पूरी जानकारी नहीं होती, इसलिए हम गेस करना नहीं पसंद करते। अगर मैं आपसे कहूं कि किसी सड़क किनारे चलते सांड का कितना वेट होगा, तो क्या आप गेस कर पाएंगे? क्योंकि आपको उस सांड के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है, आप राइट आंसर नहीं गेस कर पाएंगे। यहां तक कि जब आप गेस करने की कोशिश करेंगे तो परफेक्ट आंसर और आपके आंसर का गैप को खा जाएगा। आपको पता है कि इसका एक ही राइट आंसर है, जो है कि उस सांड का वेट, लेकिन वो आप बिल्कुल भी गेस नहीं कर सकते। और अपने बारे में ये जानकारी आपको उतना ही तकलीफ पहुंचाती है जितना उस सांड को अपने कंधे में बैठकर घुमाने में आपको होगी। वो बात अलग है कि सांड को एक बार घुमाने के बाद आपको राइट वेट बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि उसके लिए आप बचेंगे ही नहीं। खैर, क्योंकि आपको पता है कि एक राइट आंसर है और वो आप गेस नहीं कर सकते और आप बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहते, इसलिए आपको ये चीज बॉदर करती है। और यही माइंडसेट कि सिर्फ राइट या रॉन्ग आंसर ही है और बीच में कुछ भी नहीं, डिसीजन मेकिंग में एक बड़ा ऑब्स्टिकल है।
अच्छी डिसीजन मेकिंग स्किल डेवलप करने के लिए आपके गेस करने की विलिंग होना पड़ेगा। जब मैंने आपसे पूछा कि क्या आप उस सांड का वेट जानते हैं, तब आप अपने पास अवेलेबल इंफॉर्मेशन को अंडर एस्टिमेट कर लिए और पहले ही डिसीजन कर लिए कि आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। पर एक बार फिर सोचिए इस रोड के किनारे चल रहे सांड के बारे में। अगर जनरल रूप से देखा जाए तो दुनिया के अधिकतर चीजों का वजन आपको पता होगा। आपको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक सामान एक कार्टन से भारी होता है और पत्थर एक पंख से भारी होता है। एक सांड एक इंसान से भारी होता है। आपको एक बिल्ली या कुत्ते का अंदाजा तो होगा ही, और यहां तक कि एक गाय के एवरेज वेट का भी। आप किसी एक वैगनार कार का अंदाजा लगा सकते हैं और आप ये भी अंदाजा कर सकते हैं कि सांड वैगनार से तो भारी नहीं होगा। इतनी इंफॉर्मेशन होने के बाद क्या आप कह सकते हैं कि आपका गेस रैंडम है? भले ही आपके पास परफेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है, पर अब आपके पास ना से ज्यादा जानकारी है और ऐसा हमेशा होता है कि हमें थोड़ी सी जानकारी तो जरूर होती है और थोड़ी सी जानकारी एक भी जानकारी न होने से बेहतर है। और जब डिसीजन लेने की बात आती है तो आपको अपना थोड़ा सा भी काम दिखने का क्रेडिट मिलता है। भले ही ये इन्फॉर्मेशन कम है, लेकिन आपके डिसीजन की क्वालिटी में ये एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस लाएगी। ये डिफरेंस आपके डिसीजन में ठीक कंपाउंडिंग इंटरेस्ट की तरह ही काम करेंगे। लेखक ने ऐसे गेस को एडुकेटेड गेसेस का नाम दिया है। ये अनइन्फॉर्म्ड गेसेस से अलग होते हैं और याद रखिए कि जरूरी ये नहीं है कि आप एडुकेटेड गेस मार रहे हैं या नहीं, बल्कि ये कि किस एक्सटेंट तक आपका गेस सही है। एडुकेटेड गेस मारने में बहुत वैल्यू है और जितना कि ज्यादा आप विलिंग होंगे गेस मारने में, उतना ही ज्यादा आप अपने डिसीजंस के बारे में सोचेंगे और अवेलेबल इंफॉर्मेशन को अप्लाई करेंगे। जैसा कि लेखक ने बताया कि एक बेहतर डिसीजन मेकर बनने के लिए जरूरी है कि हम अपना माइंडसेट एक निशानेबाज की तरह बनाएं। ठीक जैसे निशानेबाज हमेशा टारगेट के बीचों बीच निशाना लगाने की कोशिश करता है, उसी तरह हम भी ये न सोचते हुए कि हमारा गेस गलत होगा या सही, ठीक बीचों बीच निशाना लगाएं। जरूरी नहीं है कि हम हमेशा बीच में ही निशाना लगाएं, जरूरी निशाना लगाना है, जरूरी गेस मारने के विलिंग होना है। लेखक ने इस माइंडसेट को आर्चर्स माइंडसेट का नाम दिया है। एक निशानेबाज का काम निशाना लगाने की वैल्यू रिकॉग्नाइज करने में होता है और साथ ही साथ ये रिकॉग्नाइज करने में कि उनके गेसेस रैंडम नहीं बल्कि एडुकेटेड हैं। आपने हर एक रिजल्ट की प्रोबेबिलिटी और आइडेंटिफाई करने के लिए आप अपने डिसीजन ट्री में कुछ ऐसे वर्ड्स भी ऐड कर सकते हैं। Frequently, rarely, almost always, always, maybe, certainly, usually, high probability, low probability. क्योंकि आपके सारे गेसेस एडुकेटेड होंगे, आप इन वर्ड्स का यूज करके अपने डिसीजन को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं और ऐसा करने के बाद।
अब आप स्टेप फोर की तरफ बढ़ सकते हैं, जो था कि आप अपने रिजल्ट्स के लाइकलीहुड, मतलब कितना पसंद है और कितना नापसंद, उसका एनालाइज करें। इन वर्ड्स को ऐड करने से आपका काम और सिंपल हो जाता है, क्योंकि अब आपको अपनी प्रेफरेंसेस का और नॉलेज हो जाता है। समझ लीजिए कि डिसीजन ट्री में इन वर्ड्स को ऐड करना मतलब प्रोबेबिलिटी क्लियर करना। बिना इस स्टेप को लिए आपको हर एक रिजल्ट की क्वालिटी समझने में प्रॉब्लम आएगी और आगे चलकर आप बाकी ऑप्शंस को भी कंपेयर नहीं कर पाएंगे। इन वर्ड्स का यूज करने के बाद जब आप डिसीजन ट्री पर देखेंगे तो आपको प्रोज एंड कॉन्स की एक और डिसएडवांटेज दिखेगा। प्रोज एंड कॉन्स लिस्ट में आप अभी भी ये नहीं बता सकते कि सबसे इंपॉर्टेंट प्रो और कॉन्स कौन सा है। नेक्स्ट एपिसोड में हम कि कैसे बिना क्वेश्चन किए हमें कोई आंसर नहीं मिलते। बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में। कंक्लूजन। इस बुक से आपने बहुत सारे डिसीजन मेकिंग मेथड्स और टूल्स के बारे में सीखा। लेखक को विश्वास है कि अगर आप उनके बताए हुए टूल्स का अपनी लाइफ में यूज करेंगे तो आप एक बेहतर डिसीजन मेकर बन जाएंगे। लेकिन ये बुक सिर्फ टूल्स के साथ ही नहीं खत्म हुई है। इस एपिसोड में मैं आपको डिसीजन हाइजीन के बारे में बताऊंगा। अठारह में एक डॉक्टर इग्नाज सेमेलवीज ने यह पता लगाने की कोशिश की कि क्यों अधिकतर मां बच्चे को जन्म देते ही फीवर के कारण एक्सपायर हो जाती हैं। उस टाइम हॉस्पिटल कंडीशन आज के जैसे साफ सुथरी नहीं हुआ करती थी। ना तो ज्यादा सैनिटाइजर्स का यूज होता था, ना ही हैंड वॉश का। डॉक्टर्स अपनी गाउन भी जल्द नहीं बदलते थे। यहां तक कि उस टाइम ऐसा माना जाता था कि उनकी गाउन में लगे ब्लड स्टेन्स उनके एक्सपीरियंस का रिज्यूम है। मेडिकल स्टूडेंट्स डेड बॉडीज का बाइसेक्शन करके बिना हैंड वॉश किए डिलीवरी रूम में डॉक्टर्स की हेल्प कराने आ जाते थे और किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता था। डॉक्टर इग्नाज ने ऐसा अनुमान लगाया कि शायद डॉक्टर्स के गंदे हाथ ही मां को फीवर आने का कारण है, इसलिए उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दिए कि बिना हैंड वॉश किए कोई भी डॉक्टर डिलीवरी रूम में नहीं आएगा। इसके चलते डेथ रेट 16 प्रतिशत से 2 प्रतिशत पर आ गया था। पर कुछ डॉक्टर्स अब भी डॉक्टर इग्नाज के इस डिसीजन के अगेंस्ट थे और उन्होंने डॉक्टर इग्नाज को हॉस्पिटल से निकाल दिया। उसके बाद उन्हें दो और जगह से निकाला गया। अठारह में डॉक्टर इग्नाज एक पागलखाने में एक्सपायर हो गए और कुछ ही साल बाद पता चला कि डॉक्टर इग्नाज सही थे। गंदे हाथ से ही इन्फेक्शन फैल रहा था और इसी कारण काफी मां एक्सपायर हो रही थीं। ठीक जैसे जर्म्स कॉन्टेजियस होते हैं, हमारे बिलीफ्स और ओपिनियंस भी दूसरों को इन्फेक्ट करते हैं।
और गुड डिसीजन हाइजीन को अपनी हैबिट में लाकर हम ये इन्फेक्शन फैलने से रोक सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि जब आप किसी से किसी मूवी या पॉलिटिकल बिलीफ पर ओपिनियन मांगते हैं तो आपको अधिकतर अपने ओपिनियन से मिलता जुलता ही ओपिनियन मिलता है, खासकर जब आप सामने वाले को बता देते हैं कि आपका किसी मूवी के बारे में क्या सोचना है। लेकिन जब आप अपने बिलीफ्स और ओपिनियंस पहले से नहीं बताते तो आपको अलग ही आंसर्स मिलते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम अपने ओपिनियंस पहले ही बता देते हैं तो सामने वाले को हम इन्फेक्ट कर देते हैं और सेम जवाब पाने के चांसेस को बाधा देते हैं। इस दो लोगों के बीच एग्रीमेंट बना रहता है और जैसा कि आपने भी ऑब्जर्व किया होगा, डिसएग्रीमेंट सिचुएशन में कितनी ऑकवर्डनेस ला देता है। दो लोगों के बीच एक दूसरे से एग्री करने का डिजायर इतना स्ट्रांग होता है कि कभी-कभी लोग गलत चीजों में भी एग्री कर जाते हैं। अब इमेजिन करिए कि अगर आप किसी और के दिमाग में अवेलेबल ओपिनियंस और बिलीफ्स का माप बना सकते और फिर उसे अपने दिमाग के साथ कंपेयर कर सकते। इन मैप्स में आपको ऐसी प्लेसेस मिलेंगी जो एक दूसरे से ओवरलैप करती होंगी और ऐसी भी जो एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट होंगी। इस बुक से आप ये तो समझ ही गए होंगे कि आपको ऐसी काफी सारी प्लेसेस देखने को मिलेंगी जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था, और आपको ये भी समझ आ गया होगा कि एक्साइटिंग चीजें तभी होती हैं जब मैप्स में रोड्स डाइवर्ज ज्यादा हो रही होती हैं। और जब ऐसा होता है तो तीन चीजें बहुत सही होती हैं और आपके डिसीजन मेकिंग स्किल्स को इंप्रूव भी करती हैं। पहली, जो ऑब्जेक्टिव ट्रुथ होता है वो दो बिलीफ्स के कहीं बीच में पाया जाता है। दूसरी, आप गलत हो सकते हैं और दूसरा इंसान सही हो सकता है। तीसरी, आप सही हो सकते हैं और दूसरा इंसान गलत हो सकता है। इसके बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक ग्रुप को बिलीफ से इन्फेक्ट होने से रोक सकते हैं। ये टेक्निक खासकर लीडर्स को जरूर समझनी चाहिए क्योंकि वो अक्सर ग्रुप मीटिंग्स करते हैं और काफी बार अच्छे रिजल्ट्स नहीं पाते। एक ग्रुप डिस्कशन में आप अपने ओपिनियन पर कंट्रोल रख सकते हैं, पर जैसे ही कोई और इंसान अपना ओपिनियन दे देता है, पूरा ग्रुप इन्फेक्ट हो जाता है और फिर सारे लोग अपने डिसीजंस ट्री और अपने आसपास अवेलेबल इंफॉर्मेशन को छोड़कर अपने गट से डिसीजन लेने लगते हैं। ऐसा बोला जाता है कि जितने ज्यादा लोग होंगे उतना ही बेहतर डिसीजन होगा, पर अगर गौर किया जाए तो ग्रुप के सारे लोग सिर्फ एक ही इंफॉर्मेशन को धक्का देने लगते हैं, जिसके कारण हमें उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता जितना अच्छा मिलना चाहिए था। ऐसे ग्रुप डिस्कशन में आप पहले से ही सारे मेंबर्स से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और फिर उसे ग्रुप डिस्कशन में डिस्कस कर सकते हैं। इससे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं होगी और अगर मेंबर्स एक दूसरे के बिलीफ से इन्फ्लुएंस भी होंगे तब भी आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
इस बुक समरी का एंड करते हुए मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जरूरी नहीं है कि आप आने वाले हर डिसीजन में सही रहेंगे। जरूरी यह है कि आप हर डिसीजन से कोई ना कोई सबक जरूर सीखेंगे। आने वाले ढेरों डिसीजंस के लिए लेखक की तरफ से आपको ऑल द बेस्ट। तो बने रहिए कुकू एफएम की खास पेशकश में।